लालू बोले तेजास्वी तो एक भाना था, नीतिश को बीजेबी की गुद में जाना था पटना, आरजेडी चीफ लालू प्रसाद यादव ने नीतिश कुमार पर तीखा हमला बोला है लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि नीटिश कुमार ने बड़ा धोका दिया है लालू यादव ने कहा कि नीटिश ने ढोंग किया है उन्होंने कहा कि पहले नीटिश ने कहा था कि किसी भी सूरत में बीजेपी से हाथ नहीं मिलाऊंगा साथ ही लालू यादव ने कहा कि आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी है इसलिए सरकार बनाने का मौका हमें पहले मिलना चाहिए था साथ ही उन्होंने कहा कि हम इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे साथ ही लालू ने कहा कि तेज अस्वी तो एक बहाना था नीतीश को बीजेपी की गुद में जाना था लालू ने नीतीश को बताया धोंगी और भसमासूर लालू यादव ने नीतीश कुमार को धोंगी बताते हुए कहा कि हम 15 रंड 20 साल से मुकदमा ही लद रहे हैं लोवकोर्ट में हमें दोशी बनाने में नीतीश कुमार का ही हाथ था लालू ने कहा कि चुनाव के समय मुदी ने बिहार में गुमास का सवाल उठाया था और नीतीश कुमार के डियने पर भी सवाल उठाया लालू बोले नीतीश ने हमारे साथ ढोंग किया है लालू बोले कि नीटिश ने कहा था कि हम लोग बीजेपी के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे लेकिन लुध्याना में हाथ मिलाया साथ ही लालू ने नीटिश कुमार को भस मासुर बताया लालू यादव ने कहा कि मैंने शंकर की तरह बोला कि जाओ पर नीतीश कुमार तो भस मासुर निकले खुद अपना प्रचार करवाते हैं नीतिश लालू यादव ने नीतिश पर हमला बोलते हुए कहा कि जे डी यू वाले खुद अपना प्रचार करवाते थे कि नीतिश कुमार पी एम मैटीरल है लालू बोले कि मैंने नीतीश कमार को CM बनाया चाहता तो अपने बेटे को CM बनवा सकता था साथ ही उन्होंने कहा कि नीतीश ने BJP के साथ मिलकर मेरे खिलाफ CBI और ED का केस करवाया लालू ने कहा कि इसके लिए सुशील मोधी को कहा गया कि तुम रोज लालू की image खराब करो पहले से fix था सब कुछ हा लालू यादव ने कहा कि BJP और नीतीश के बीच पहले से match fix था लालू ने कहा कि दिली में बीजेपी की पारलमेंट की मीटिंग, पत्ना में नीतीश का इस्तीफा और बीजेपी की मीटिंग सब कुछ फिक्स था लालू ने कहा कि मैं वही था लेकिन जब गर्वनर को बुलाया गया तो मैं समझ गया कि कुछ गटबुढ है बिहार में होती है शराब की होम डिलिवरी लालू यादव नीतिश की शराब बंदी पर पर भी निशाना साधा लालू ने नीतिश पर निशाना साधते हुए कहा कि बिहार में शराब की होम डिलिवरी हो रही है हमने कहा था कि अगर तुम्हें मुख्य मंतरी नहीं रहना है तो तुम हट जाओ किसी ओर को C.M. बना देते हैं लालू ने कहा कि नीटीश ने हमें कहा कि गफन में जेब नहीं होता है लेकिन नीटीश के कफन में तो पूरा खा पूरा जोला है लालू ने सुशील मोदी को बताया नीतीश की सटेपनी लालू यादव ने सुशील मोदी पर भी निशाना साधा लालू ने कहा कि सुशील मोदी तो पहले भी नीतीश कुमार की सपेचनी था और अब फिर से वहां नीतीश की सटेपनी बन गए है लालू बोले हमने राज भवन में कहा था कि हमें सरकार बनाने मौका मिलना चाहिए लालू ने कहा कि हमें 11 वजे का टाइम दिया गया था लेकिन उसके बाद भी नीदीश को सरकार बनाने दी